सब्सक्राइब करें हमारे यूटूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें हमारे लेटस वीडियोस को देखने के लिए हेलो एंड वेलकम टू लवनीश सर की क्लास ये शिक्षा निदेशाले राष्टे राजधानिक शेत्र दिल्ली की वर्कशीट है वर्कशीट नमबर तीन जो की कक्षा साथवी के विध्यारतियों के लिए ही है यह ली गई है गणित विशे से और इस बार भी हम इस वर्कशीट में जानेंगे आंकडो का संगठन यानि पिछली दो वर्कशीट में भी हमने इनी के बारे में जाना था लेकिन आज हम इस से थोड़ा सा और आगे जानेंगे तो चलिए शुरू करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं अब तक हमने जाना आंकडे क्या है तथा किसी विशिश जानकारी के लिए आंकडे क्यों इखटा करते हैं आंकडो द्वारा उचित धंक से जानकारी प्राप्त करने के लिए उन्हें व्यवस्तित या फिर संगठित करना आवशक है तो आईए जाने आंकडो का संगठन तो देखा आपने पिछली जो दो वरक्षीट थी उसमें हमने यही जाना था कि आंकडे होती क्या है और आंकडे तो हम किसी भी जानकारी के लिए इकत्रित कर सकते हैं जैसे पिछली वरक्षीट में सिखा था लेकिन आम तोर पर किसी विशिज जानकारी के लिए ही आंकडो को इकत्ता किया जाता है लेकिन जब हम आकडों को इखटा करेंगे तो हमारे सामने सवाल है कि आकडों को इखटा कैसे करें उनका संगठन हम कैसे करें तो चलिए शुरू करते हैं कक्षा सातवी की अध्यापिका जानना चाहती थी कि उनकी कक्षा की कितने विध्यारती वाट्स एप ग्रूप पर कारे पत्रक खल करके भेज रहे हैं जैसे कि हो सकता है आपके अध्यापक भी ये जानना चाहते हूं क्योंकि इसके लिए उन्हें सप्ता के हर दिन कारे पत्रक भेजने वाले विध्यारतियों की संख्या उन्होंने इस प्रकार लिखी और ऐसा इसलिए करना पड़ता है क्योंकि हर सप्ता हमें आगे अपने वरक्षीट करके भीजते थे 33, फिर 35, 46, 29, 39, 46, 32 और 38 और फिर ये जानने के लिए कि किस दिन कितने विध्यारतियों ने कारे पत्रक पूरा किया कुछ इस तरह आकड़ों को संगठित किया गया कारे पत्रक का मतलब वरक्षीट तो उन्होंने ये इस तरह से अपनी एक टेब बनाई और उसमें पहले तो दिन के नाम लिख दिये सोमवार, मंगलवार, बुदवार, वीरवार, शुकरवार, शनिवार और रविवार और इस इस तरह से उन्होंने संक्या लिख दी कि सोमवार को 33 बच्चों ने भेजी, मंगलवार को 31 भुदवार bounces, फिर 39, 46, 32 और 38, फ विभाग को भेजना था जैसे कि भेजना ही होता है, आपके भी टीचर्स को भी भेजना होता है, इसलिए अध्यापिका ने पूरे सब्ता के कारे पत्रक को जोड़ा और साथ हिस्सों में बांट दिया, इस ओसत आखडे को हम माध्धे कहते हैं, ध्यान से समझेगा हम माध्ध कहते हैं, यानि क्या किया उन्होंने कि ये जो साथो दिन के आंकडे थे, इनको जोड़ा और साथ भागों में, साथ हिस्सों में बांट दिया, यानि ये निकल के आया ओसत, ओसत जिसे हम माध्धे भी कहते हैं, यानि कि हम ये कहते हैं कि लगभग इतने बच्चों ने वर्कशीट करके भेजी जो भी वो उत्तर आया और जो भी उत्तर आता उसे हम उसत या फिर माध्धे कहते हैं तो माध्धे निकाला कैसे इन्होंने आंकडो का योग और भाग देंगे हम उसको आंकडो की संख्या से यानि जितने ये सुमवार मंगलवार बुद्वार को जितने भी आंकडे लिखे हुए हैं संख्या लिखे हैं इन सब को पहले जोड़ना है और कितने दिन की लिखे हुए है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ तो साथ से हम उसको भाग कर देंगे यानि आंकडों के संख्याओं के यूग को आंकडों की संख्या से भाग देने पर हमें माध्य या फिर औसत प्राप्त होता है और देखिए यहां पर करके भी दिखा रखा है कि 33, 35, 46, 39, 46, 32, 32, 38 और ये आंकडे हमें उपर से मिले हैं फिर कितने दिन के लिए जैसे हम भी यह मैंने बता है काउंट कर लो, साथ दिन के लिए तो इन सब के जोड को साथ से भाग करने पर इनका जोड आया 269 और साथ से भाग करने पर उत्तर आया 37 यानि हम ये कह सकते हैं कि लगभग रोज 37 बच्चे अपनी वर्कशीट करके भेजते हैं तो चलिए ये समझ में आया आपको अभी हम आगे भी इसकी प्रैक्टिस करेंगे अब अगर अध्यापिका यह जानना चाहती है कि वह अगले सब ताह के लिए अधिक से अधिक कितनी फोटो कॉपी कराएं कि लगभग सभी विध्यारतियों को कारे पत्रक मिल सके तो वह 46 होगा अभी हमें इसको बताता हूँ देखिए आपके स्कूलों में तो शायद ऐसा नहीं होता होगा क्योंकि मैं जानता हूँ कि ज़्यादतर बच्चों के पास वाटसेप है जिनके पास वाटसेप नहीं होता तो उनके लिए भी हमारी सरकार ने सुविधा की है हमारे शिक्षा निदेशाले ने सुविधा ये की है कि उन्हें हार्ड कॉपी में यानि प्रिंट आउट मिल जाते हैं उन्हीं वरकशीट के तो अधियापी कभी यही जाना चाहती थी कि वह अगले सब्ता के लिए कितने फोटो कॉपी कराए कि सब को वरकशीट मिल जाए तो वो 46 उन्होंने सोचा अब यह 46 कैसे आया क्योंकि सबसे अधिक बार आने वाला आंकड़ा या संक्या 46 है और यह बहुलक कहलाता है क्या कहलाता है बहुलक यानि अगर आप उपर देखेंगे ध्यान से देखेंगे तो तो आप देखिए कि इसमें 46 कितने बार आ रहा है 46 दो बार आ रहा है और बाकी संख्याएं एक एक बार आ रही है तो इसलिए जो संख्या सबसे ज़्यादा बार आती है आंकडों में उसको हम बहुलक कहते हैं क्या कहते हैं? बहुलक कहते हैं फिर हम बात करते हैं कि यह जानना हो कि कौन से 3 दिन 35 से कम और कौन से तीन दिन 35 से अधिक विध्यारतियों ने कारेपत तक लोटाए तो उसके लिए आंकडों को बढ़ते या घटते क्रम में पहले हम लिखेंगे और जो आंकडा बीच में आता है उसे हम माध्यक कहते हैं क्या कहते हैं? माध्यक यदि आंकडों की संख्या हो सम तो बीच के दोनों आंकडों का उसत माध्यक कहलाता है क्या मतलब है इसका? कि जैसे अगर हमें उपर वाले सार्णी में ये देखना है कि कौन सी संख्या बीच में आ रही है यानि हमें ये देखना है कि कौन से तीन दिन तो 35 से कम बच्चों ने हमें कारेपत्रक लोटाए और कौन से तीन दिन 35 से ज़्यादा बच्चों ने हमें ये कारेपत्रक लोटाए तो हमें माध्यक निकालना होता है माध्यक कैसे निकालते हैं जितनी भी संख्याएं दे रखी होती है तो जो उसके बीच की संख्या तो इसमें एक बहुत बड़ा फायदा है कि यदि जो है एक संख्या दे रखी हो तब तो कोई बात नहीं तीन दे रखी हैं पांच दे रखी हैं, साथ दे रखी हैं तो इसमें तो जो बीच का नंबर होता है वो बहुत असानी से निकाला आता है क्योंकि तीन इधर के अगर जैसे साथ दे रखा है तो तीन लेफ्ट साइड, तीन राइट साइड तो बीच की जो चौत्य नंबर की संख्या है वो माध्यक कहलाएगा लेकिन जब सम संख्याओं होती हैं जैसे दो संख्याओं में देखना हो में चार में देखना हो, छै में देखना हो, आठ में देखना हो और आप इसी तरीके के अपनी कॉपी में अभ्यास करेंगे ताकि आपको वो बहुत अच्छे से समझ में आ जाए तो चलिए अब चलते हैं अभ्यास की ओर तो यहाँ पर जो पहला प्रश्ण है वो है कि बताईए कि निमलिखित कथन सत्य है अथवा असत्य तो अब जरा ध्यान से उपर के आंकडों को देखके जब हम बताएंगे बहुलक आंकडों में से सदैव एक संख्या होता है तो अभी आप देखो कि जो बहुलक है वो आपके आंकडों में ही आ रहा है ना वो वाली संख्या जो उपर टेबल लिखी है जैसे 46 है भाउलक तो 46 टेबल में आता है ना येस तो इसका मतलब ये कथन क्या है सत्य है ठीक है फिर इसके बाद हम चलते हैं दूसरे कथन की और वो है माध्य दिये गए आंकडों में से एक संख्या होती है अब देखिए जो माध्य निकाला यहां पर 37 क्या ये 37 संख्या उपर जो टेबल में लिखी गई थी नहीं तो ये हमारा उत्तर हुआ असत्य क्या हुआ असत्य क्योंकि माध्य जो होता है वो कभी भी हमारे आंकडों में शामिल नहीं होता फिर माध्यक जो है वो आंकडों में से सदय वेक संख्या होता है जो माध्यक अभी हमने बात की येस जब हम सारी संख्याओं को या तो बढ़ते क्रम में लिखेंगे या घड़ते क्रम में लिखेंगे तो इसका मतलब संख्या तो वही है और जो चाहे बीच की संख्या और जैसे दोनों संख्या आये हो तो क्या होता है माध्यक आंकडों में से ही एक संख्या होता है अब आपको समझ में आया अब हम चलते हैं अपने दूसरे प्रशन की ओर ये प्रशन पहले मैं आपको करके दिखाऊंगा फिर आप इसी तरीके के प्रशन अपने अभ्यास के लिए करेंगे प्रशन है कक्षा के एक मुल्यांकन में प्राप्त किये गए निमलिखित अंकों को एक सारनी बद रूप में संगठित कीजिए और ये बहुत सारे अंक यहाँ पे दे रखें जैसे एक का कख़शा में जो है ये चुटल 20 दे रखें अगर आप काउंट करोगे दो ने यहनी 20 बच्चे थे सबको इतने इतने अंक मिले हैं अब हमें सबसे पहले जो निकालना है वो निकालना है परिसर आपको याद है मैंने पिछली बर बताया था परिसर क्या होता है परिसर होता है जो सबसे बड़ी संख्या होती है और जो सबसे छोटी संख्या होती है कीजिएगा तो देखिए वहाँ जो अंक दे रखे थे उनको मैंने सारणी बद रूप में यानि टेबल की फॉर्म में ने लिख दिया यानि ये तो हो गए अंक जितने-जितने अंक जिस जिल बचे को मिले थे मैंने इस तरह से करके लिख दिये और ये देखिए मैंने इनको पूरा लिख दिया है देखिए नीचे तक ये मैंने सारे अंक लिख दिये और मैंने फिर नीचे ये भी लिख दिया कि कुल अंक ये 20 है कि अगर काउंटिंग करोगे तो ये 20 अंक है और जब हम इनको जोडेंगे तो संख्याओं का योग आएगा 100 आई बास समझ में तो अब इस तरीके से हम आगे के प्रशनों का उत्तर देंगे फिर है सबसे पहले हमने निकालना है आंकडों का परिसर अगर आप ये जो जितने नंबर अभी हम उपर से नीचे तक देख रहे हैं ये पहले कॉलम में जा अंक लिखा है इसमें आप देखेंगे तो जो सबसे बड़ी संख्या है वो है 9 और जो सबसे छोटी संख्या है वो है 1 तो हम परिसर कैसे निकालेंगे 9 में से 1 को माइनस कर देंगे देखिए मैंने भी इस तरह से यहाँ पर किया है आंकडों का परिसर बराबर 9 माइनस 1 8 तो परिसर आ गया, आठ, फिर इसके बाद आप हमने माध्य निकालना है, पीछे हमने माध्य निकालना सिखाया था ना आपको, तो आप अगर ध्यान से करेंगे, तो इन संख्याओं का कुल योग है 20, और इनकी पूरी संख्याओं का योग 2, जो उपर से लेकर जो अगर आप 5, जमा 4, 5, 2, 6, 2, 5, 1, 9, 6, 5, और फिर 8, 4, 6, 7, और इनको जब हम जमा करेंगे, तो इनका जो कुल योग आएगा, वो क्या आएगा, वो आएगा 100, और ये कुल मिलाकर 20 हैं, तो माध्य कैसे निकलेगा, 100, यानि संख्याओं का योग, बटे में जितने वो अंक हैं, संख्याओं की अंक हैं, वो है 20, तो 100, बटा 20 जब हमने किया, तो उत्तर आया 5, तो माध्य हुआ 5, फिर इसके बाद, हमने जो अगला करना है, बहुलक, बहुलक मैंने समझाया था ना, कि इन नंबर में, जो नंबर सबसे जादा बार आ रहा है, जब आप काउंट करोगे इन नंबरों में, तो आप देखोगे कि 5 सबसे जादा बार आ रहा है, तो हमारा बहुलक क्या होगा, 5 होगा, काउंट करके देखना है, इन सारे नंबरों में, कि 5 कितनी बार आ रहा है, तो सबसे जादा बार आ रहा है, इसलिए बहुलक हुआ पांच और फिर आखरी में निकालना है माध्यक अब मैंने आपको बताया था कि अगर संख्याएं सम हो यानि जैसे 20 है 20 एक सम संख्या होती है तो जो इनके पहले तो हमें इनको या तो घटे करम में बदलना होगा या बढ़ते करम में बदलना क्या निकालने के लिए? माध्यक निकालने के लिए तो मैंने इनको बढ़ते करम में लिख लिया इनी अंको को सबसे पहले आया एक फिर दो दो ओले पिर तीन तीन ओले चार चार पांच पांच वाले इस तरीके से और आप देखेंगे तो जो इनके बीच की दो संख्या होगी यानि दसवे और ग्यारवे नंबर की जो संख्या होगी उन दोनों को जब हम जोडेंगे और दो से भाग कर देंगे तो उत्तर आ जाएगा पांच तो माध्यक भी हो गया पांच ये तो थी आज की वर्क्षीट अगर मेरे इस तरह समझाने से आपको थोड़ा सा भी समझ में आया हो तो इस चैनल को जद़ा से जद़ा सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और बहुत ज़ादा शेयर कीजिए मेरे साथ इसी तरह वर्क्षीट को समझते रहिए लेकिन ध्यान और मन लगाकर जरूर बढ़ते रहिए धन्यवाद